दुनिया भी कितनी रंगदंगेली है ना कभी कभी हम कुछ ऐसी चीजों की कदर नहीं करते जो हमारे आसपास होती हैं और ऐसा तब ही होता है जब हम उस चीज का सही मूल्य नहीं जानते और जब उस चीज की वैल्यू जान जाते हैं तो उसको पाने की हर संभव कोशिश करते हैं हरे-अरे इसमें इमोशनल होने जैसा कुछ भी नहीं है दरसल आज के इस कारेक्रम में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे आपने कभी तो देखा होगा लेकिन देख कर भी अंदेखा कर दिया होगा क्योंकि तब तक आपको उस चीज की वैल् पुर्णते फिरोगे चलिए जानते हैं इस कीड़े की खासियत और कहां मिलेगा ये कीड़ा जानवर और इंसानों का वर्षों से पुराना रिष्टा रहा है जानवरों पक्षियों और कीड़ों की लाखों प्रजातियां पाई जाती हैं आम तौर पर हम कुछ प्रकार के कीड़ा ऐसा भी है जो आपको लगपती बना सकता है इसकी कीमत इतनी होती है कि आप एक ही बार में बेश कीमती गाड़ी या लेटेस्ट अपडेशन वाले करीब 15 आइफोन तक खरीच सकते हैं यह सुनना जरा अटपटा तो जरूर लग सकता है कि कोई कीड़ा आखिर कैसे लगपती बना सकता है पर वास्तव में ऐसा ही है जिस कीड़े के बारे में हम बताने जा रहे हैं वो दुनिया के सबसे महंगे कीडों में से एक है इस कीड़े का नाम है स्टैग बीटल इस कीड़े को लेकर इतनी चर्चा सिर्फ इसकी महंगी कीमत के कारण है स्टैग बीट याननी, पेडों का रस और सरते फलों का तरलपदार्थ। नर्फ्र स्टैक बीटल के जबड़े बड़े होते हैं। मादाओं के जब्रे नर की तुलना में अधिक मजबूत होते हैं। मादा स्टैक बीटल अक्सर जमीन पर देखी जाती है। वे हमेशा अपने अंदे देने के लिए किसी जगे की तलाश में रहती है। अब सवाल ये है, ये कीडे आखिर इतने महंगे क्यों होते हैं और कीडों को खरीदा क्यों जाता है। तो आपको बता दें कि इस कीडे का इस्तिमाल असाध्य रोगों की दवा बनाने में होता है, इसलिए इनकी कीमत इतनी ज्यादा है। हालांकि इस प्रजाती पर लुप्त होने का खत्रा भी बढ़ता जा रहा है। कीड़ों का आकार बहुत छोटा होता है, इसलिए आमतोर पर ये दिखाई नहीं देते। पर इनकी वैश्विक स्तर पर काफी डिमान रही है। सोचिए अगर आपको एक कीड़ा मिल जाए तो आप रातो रात कई लाक रुपाई के मालिक हो सकते हैं।